जैश्री राधे कृष्णा ओन कुक्रेजा चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है हरी अनन्त हरी कथा अनन्ता में आज सुनिये मधुर व्यवहार एक राजा था उसने एक सपना देखा सपने में उससे एक परोगकारी साधु कह रहा था की बेटा कल रात को तुम्हें एक विशैला सांप काटेगा और उसके काटने से तुम्हारी मृत्यू हो जाएगी वह सर्प अमुक पेड़ की जड़ में रहता है वह तुमसे पूर्व जन्म की शत्रुता का बदला लेना चाहता है सुबह हुई राजा सोकर उठाओ सपने की बात अपनी आत्मरक्षा के लिए क्या उपाय करना चाहिए इसे लेकर विचार करने लगा सोचते सोचते राजा इस निर्नय पर पहुँचा कि मधुर व्यभार से बढ़कर शत्रु को जीतने वाला और कोई हतियार इस पृत्वी पर नहीं है उसने सर्प के साथ मधुर व्यभार करके उसका मन बदल देने का निश्चय किया शाम होते ही राजा ने उस पेड की जड़ से लेकर अपनी शया तक फूलों का बिच्छौना बिच्छवा दिया सुगंधित जलों का छिड़काव करवाया मीठे दूध के कटोरे जगह जगह रखवा दिये और सेवकों से कह दिया कि राट को जब सर्प निकले तो कोई उसे किसी प्रकार कश्ट पहुचाने की कोशिश न करें राट को साम्थ अपनी बामबी में से बाहर निकला और राजा के महल की तरफ चल दिया वह जैसे आगे बढ़ता गया अपने लिए की गई स्वागत व्यवस्था को देख देखकर आनंदित होता गया कोमल बिछोने पर लेटता हुआ मनभावनी सुगंध का रसासवादन करता हुआ जगह जगह पर मीठा दूध पीता हुआ आगे बढ़ता था इस तरह क्रोध के स्थान पर संतोष और प्रसन्ता के भाव उसमें बढ़ने लगे जैसे जैसे वह आगे चलता गया वैसे ही वैसे उसका क्रोध कम होता गया राजमहल में जब वह प्रवेश करने लगा तो देखा की प्रहरी और ग्वार्पाल सशस्त्र खड़े हैं परंतु उसे जरा भी हानी पहुचाने की चेश्टा नहीं करते। यह असाधारन सी लगने वाले द्रिश्य देखकर सांप के मनमिस ने उमड़ाया। सदव्यभार, नमरता, मधूर्ता के जादू ने उसे मंत्रमुग्ध कर लिया था। कहां वह राजा को काटने चला था, परंतु अब उसके लिए अपना कार्य असंभव हो। गया, हाने पहुचाने के लिए आने वाले शत्रु के साथ, जिसका ऐसा मधूर व्यभार है, उस धर्मात्मा राजा को काटूं तो किस प्रकार काटूं। यह प्रश्न के चलते वह दुविधा में पड़ गया। राजा के पलंग तक जाने तक सांप का निश्चय पूरी तरह से बदल गया। उधर समय से कुछ देर बाद सांप राजा के शयन कक्ष में पहुँचा। सांप ने राजा से कहा, राजन। मैं तुम्हे काटकर अपने पूर्व जन्म का बदला चुकाने आया था, परन्तु तुम्हारे सौजने और सदव्यभार ने मुझे परास्त कर दिया। अब मैं तुम्हारा शत्रु नहीं, मित्र हूँ। मित्रता के उपहार स्वरूप अपनी बहुमूल्य मनी। मैं तुम्हे डे रहा हूँ। लो इसे अपने पास रखो। इतना कहकर और मनी राजा के सामने रखकर सांप चला गया। शिक्षा यह महस कहानी नहीं जीवन की सच्चाई है। अच्छा व्यभार कठिन से कठिन कारियों को सरल बनाने का उपाएं। रखता है। यदि व्यक्ति का व्यभार उशल है तो वो सब कुछ पासकता है जो पाने की वो हार्दिक इच्छा रखता है। कुछ पासकता है।